नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। UPSSSC lower pcs 2019 का मेंस वाला एग्जाम हो चुका है 21 अक्टूबर 2021 को। उसकी आंसर की इसमें देने जा रहे हैं। इसकी pdf फ्री telegram में दे दी गई है, आप उसको चाहें तो देख सकते हैं। स्टडी फॉर civil services से जिसने पढ़ाई करी है वो बहुत ही खुश होगा। Maximum question study for civil services के पेड और फ्री वाले कंटेंट से थे, सारे प्रूफ दे दिए गए। आप इसको देखिए की को और जल्दी से बताइए कितने आपके सही हो रहे हैं 100 में से। का lower pcs 2019 का मेंस का पेपर आज हुआ है 21 अक्टूबर 2021 को। इसकी ये पहले पेपर की आंसर की देने जा रहा हूं मैं। इसमें 75 आपके gs के थे और 25 reasoning के थे। पेपर 2 की भी की थोड़ी देर में मिल जाएगी। देखिए फ्री telegram जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। यहाँ पे पेपर 1 की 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 pdf हमने दे दी और अगर आपने स्टडी फॉर civil services को लगातार फॉलो किया है तो बहुत फायदा हुआ होगा, आपको पता है। बताइए जरूर कमेंट करके। ये ओवरऑल अगर आप एनालिसिस देखेंगे तो इसमें जो ये reasoning वाले क्वेश्चन थे वो तो नॉर्मली पूछे गए, कोई बहुत ज़्यादा टफ नहीं थे। दूसरी बात, जो gs के क्वेश्चन की अगर आप बात करें, एग्रीकल्चर के दो तीन क्वेश्चन जरूर ऐसे पूछे गए तो थोड़े से अलग थे। बाकी क्वेश्चन जो जैसे ये इंटरपर्सनल स्किल वाले हैं, बहुत लॉजिकल से कॉमन सेंस वाले क्वेश्चन थे। बाकी ये जो महिलाओं वाला जो है, हमने अलग से टॉपिक भी दिया था पेड ग्रुप में, उससे कई सारे क्वेश्चन डायरेक्टली आए हैं। सारे प्रूफ telegram पे दे दिए गए हैं, लगातार आप देख सकते हैं। स्टडी फॉर civil services को अगर आप फॉलो कर रहे हैं तो उत्तर प्रदेश का कोई भी एग्जाम हो आराम से सिलेक्ट हो सकते हैं। आराम से मतलब बिल्कुल आराम से। जरूर बताइएगा जो लोगों ने यहाँ पे फॉलो किया था हमको पेड ग्रुप में या फ्री ग्रुप में, आप बताइए क्या क्या फायदा हुआ। चलिए इसमें आंसर की देख लेते हैं। अभी मैं आंसर की बता रहा हूँ, उसका एक्सप्लेनेशन reasoning का अलग से देंगे, टॉपिक वाइज अलग बता देंगे। अभी आंसर की बता रहा हूँ कि आपके कितने सही हुए वो चेक कर लो, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन ये जो है, द हिंदू समाचार पत्र कब से यहाँ पे आना, में कमी कब से आना चालू हुई? 2015 में। ये इस ग्राफ के हिसाब से है, ठीक है, ये reasoning वाले क्वेश्चन है सारे। दूसरा क्वेश्चन, कितने ईयर तक लेस सर्कुलेशन रहा? ये 3 सी होगा ऑप्शन। तीसरा क्वेश्चन, 2017 में 2013 का कितना गुना था? 1.48, यानी कि सी हो जाएगा इसका ऑप्शन। चौथा क्वेश्चन, 2015 में 2012 से कितना अधिक था? 110.48%, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन, ये टोटल यहाँ पे डिफरेंस पूछ रहा है, ये कितना है? ये आपका डी हो जाएगा आंसर, फिफ्थ का हो जाएगा डी। सिक्स वाला भी यहाँ पे ये जो पैराग्राफ दिया गया है प्लस ये जो यहाँ पे मतलब डी आई के सवाल है कुल मिला के, तो इस पे बेस्ड नहीं है। तो सिक्स वाला क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा डी, यानी कि 2, ठीक है। सेवन्थ वाले क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा सी, 24.82%। एट वाले क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा बी, one one point three four. Ninth वाले का हो जाएगा आपका 2016। बजाज के दोपहिया वाले का आंसर हो जाएगा 4.23। कौन सा एक अन इन के साथ संबंधित नहीं है, मतलब ऑड वन यहाँ पे पूछा गया है। एलिफेंट है यहाँ पे, एलिफेंट वेज है, बाकी सब दारू पी के चिकन खाते हैं, मतलब सॉरी, बाकी सब नॉन वेज है, ये वाला वेज है। तो ऑड वन आउट में यहाँ पे एलिफेंट होना चाहिए, ठीक है, वो मजाक वाली बात अलग है। खैर ट्वेल्थ वाले में मिलन वाला जो आंसर है उसका आंसर है ए। 13 वाले में आप देख सकते हैं, इसका आंसर हो जाएगा आपका डी। जो रेड कलर का है जो हम मैंने मार्क किया हुआ है वो मैं बता रहा हूँ, ठीक है। फोर्टीन वाले का आंसर हो जाएगा बी, फिफ्टींथ वाले का एक्स। ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आप सीधे इसको यहीं से देख सकते थे भैया। 400 का ही तो 30% 120 होगा, बिना पैदा हुआ बच्चा भी कर सकता है सवाल। 15 का, 16 का हो जाएगा बी, यानी कि इसका एल है ऑप्शन। 17 का हो जाएगा सी, ठीक। 18 का रोज वाला है, ये डी हो जाएगा।
19 का ये बढ़ते क्रम से लगाना था, मीनिंगफुल सीक्वेंस आप समझ सकते हैं। टू मतलब हो गया पहले गाँव, गाँव से बड़ा क्या हो गया तालुका, उससे बड़ा क्या हो गया जिला, उससे बड़ा क्या हो गया स्टेट, उससे बड़ा हो गया राज्य, राष्ट्र मतलब नेशन। तो 19 का हो जाएगा सी। 20 अनिल वाले क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा डी। 21 से लेकर 25 तक फिर यही बार चार्ट से संबंधित है, तो इसका 21 का हो जाएगा ए, twenty eight percent, twenty two का D, sixty seven is to fifty, twenty three का हो जाएगा आपका ए ए टेन थाउजेंड, ट्वेंटी फोर का हो जाएगा सी थ्री, ट्वेंटी फाइव का हो जाएगा सी नाइनटीन हंड्रेड नाइन्टी सेवन। अब यहाँ से कुछ बहुत ही लॉजिकल वाले सवाल हैं भैया, इसमें कह रहा है कि आप इसमें हिंदी से समझ सकते हैं। आपकी कक्षा में आपके बगल में बैठा एक दोस्त है और अचानक जो है बीमार पड़ जाता है, उसको तेज बुखार है, सांस लेने में दिक्कत है, क्या करेंगे आप? तो भैया जनरली कुछ लोग अगर डरपोक टाइप के हैं तो वो डर के मारे वहाँ से निकल जाएंगे कहीं आप ना बीमार पड़ जाएं। लेकिन लॉजिकली इसमें क्या करना चाहिए वो पूछा है, तो इसमें मेरे हिसाब से तो यही करना चाहिए, स्कूल अथॉरिटीज़ को इन्फॉर्म करिए ताकि कुछ इमीडिएट मेजर लिए जा सके और ताकि और ये इनके पेरेंट को भी बताया जा सके। ठीक, अब आप सोचिए ये स्कूल में है और उनको डायरेक्टली पेरेंट को आपने कॉल कर दिया तो भी समस्या है, फिर स्कूल वालों पे वो होगा। स्कूल अथॉरिटी है, मतलब जब स्कूल में बच्चा है तो उसकी पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ठीक, तो ये वाली चीज़, और ये वाला जो है बड़ा मूर्खतापूर्ण हो जाएगा कि आप स्कूल अथॉरिटीज़ कहिए कि उनकी सीट चेंज कर दो। अब ऐसे तो कोई भी बच्चा बीमार हो सकता है, हालांकि कुछ लोग ये भी करते हैं। ये वाला एक तरह से देख सकते हैं, थोड़ा लॉजिकल सा क्वेश्चन है, इसका आंसर हो जाएगा communication skill, writing, speaking, reading, body language, किस लिए इंपॉर्टेंट है? कम्युनिकेशन स्किल के लिए, सिंपल सी बात है। अब देखिए बचपन में ये वाला क्वेश्चन कई <laughs> सारे लोगों ने करा होगा। परीक्षा हॉल में प्रवेश करने से पहले कुछ लोग कह देते हैं ना आपके पीछे बैठने वाले कि भैया ध्यान रखना हम भी हैं, बस वही उत्तर की नकल करने के लिए कह रहा है वो बंदा। तो भैया जनरली स्कूल टाइम में आपने यही किया होगा क्योंकि आपका अच्छा दोस्त है तो आप उसको दिखा देते हैं, ठीक है, कि भैया हाँ तुम भी पास हो जाओ। लेकिन इसमें ऑप्शन जो मोस्ट अप्रोप्रिएट वाला है बी होगा कि आपने दोस्त को बताएंगे कि भैया अगर हमने आपको नकल कराई तो हम भी पेले जाएंगे और तुम भी पेले जाओगे, तो इसीलिए इसका आंसर मेरे हिसाब से बी होना चाहिए। सी वाला नहीं कर सकते हैं क्योंकि फिर ये दोस्ती वाला भी तो थोड़ा फैक्टर होना चाहिए यहाँ पे। मेरे हिसाब से लॉजिकली अगर आप देखें कि you complain to the teacher that he is disturbing and get them punished, get him punished. अरे उसने बोला ही तो है एग्जाम से पहले यार, आप क्यों ज़बरदस्ती वो करोगे। You continue writing as if you had not heard this request, ये भी कर सकते हैं कई लोग। मेरे हिसाब से मोस्ट जो यहाँ पे सब्जेक्टिविटी इन्वॉल्व है बी होना चाहिए। वैसे लॉजिकल बॉम्ब के लिए पूछा गया है क्वेश्चन ये, इसका बी होना चाहिए, ऑल ऑफ दीज, ये यहाँ पे मार्क करना भूल गए, बी है इसका। <coughs> आधुनिक कंप्यूटर के वैसे तो नहीं है, दूसरा नाम है उनका, लेकिन इस ऑप्शन के हिसाब से चार्ल्स बेबेज सही है। ब्लॉक डिवाइस कौन सा नहीं है? रैम नहीं है, बाकी तीन है। एसएसडी आजकल बड़ी चर्चा में है, लैपटॉप वैपटॉप में देते हैं, सॉलिड स्टेट ड्राइव, ठीक है। और फिर उसके बाद ये किस प्रोटोकॉल में प्रोसेस टू प्रोसेस कम्युनिकेशन है, ट्रांसपोर्ट लेयर प्रोटोकॉल। ये कंप्यूटर में सारे क्वेश्चन हमने पापा वीडियो में करवा रखे हैं। कौन सा इसमें क्वालिटी को नहीं इफेक्ट करता है, कनेक्शन डी, ठीक है। इसमें कौन सा लो पावर वाला है, तो ये वाला आपका है कौन सा, ये ब्लूटूथ है, ए। ये एनसीईआरटी का बेस क्वेश्चन है, डायरेक्टली ए है इसका आंसर, मतलब जो मिनरल को यूज़ करता है रॉ मिनरल को, तो मिनरल बेस्ड इंडस्ट्री हो गया। सीआरटी मतलब कैथोड रे ट्यूब हो गया। <coughs> बायोस का इसमें आंसर होगा बी।
ठीक है। फिर ये जो ये आपका लोअर ब्लॉक पूछ रहा है, ऐसे करके होते हैं ना, तो ये होस्ट होता है, एक ग्रेबन होता है, ये बेसिक क्वेश्चन है, डी है इसका। फिर उसके बाद लौ अयस्क कुद्रेमुख ये कहाँ पे है? कर्नाटक में है। 41 वाला है आपका, इसमें कुछ लोग को कन्फ्यूजन हो सकता है कि भैया टेलीकॉम, टेलीफोन और कंप्यूटर किस में है, ये आपको लगेगा कि इलेक्ट्रॉनिक होना चाहिए, आ, लेकिन ये मैंने चेक किया है और ये इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ही है, ए है इसका ऑप्शन। भूरा कोयला यानी कि लो ग्रेड ब्राउन कोल बोलते हैं लिग्नाइट को। फिर ये वाला जो ये उत्तर पश्चिम की बात कर रहा है, ठीक है, तो उत्तर पश्चिम में वेस्टर्न डिस्टर्बेंस ही आता है, ये तो ध्यान से पढ़ना है, ये नॉर्थ वेस्ट की बात कर रहा है, ये विंटर में नॉर्थ वेस्ट में कैसे बारिश होती है, वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस। मालिका अग्निमित्र ये कालिदास, डी इसका, ठीक है। उसके बाद ये जो है बल्क डेंसिटी की डेफिनेशन है इसका, 45 का डी है। 46 ये सेडिमेंट्री रॉक की एक्चुअली डेफिनेशन ही है ये, ठीक है। फिर इसमें जो माइग्रेशन होगा तो भैया जहाँ से जाएगा जहाँ जाएगा दोनों जगह डिफरेंस यहाँ पे चेंज होगा, तो यहाँ पे सी हो जाएगा, ठीक। ये बहुत पुराना क्वेश्चन है इंडियन सोशोलॉजिस्ट का, कई बार पूछा जा चुका है, बी है इसका आंसर। शेर शाह सूरी का वास्तविक नाम था फरीद, सी। ये पानीपत युद्ध का एक बार हमने ट्रिक बताई थी, आपको याद होगा, बी हामा, तो ये उसी से है, बी है इसका, सॉरी सी है इसका आंसर। मुजफ्फरनगर में ये वाला जो है मर्डर वाला किसने अटेम्प्ट किया था, ये किंग्स फोर्ट के ऊपर, प्रफुल्ल चाकी, खुदीराम बोस, ए है इसका ऑप्शन। मॉन्टफोर्ड यानी कि मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड वाली पूछा है यहाँ पे, सी है इसका ऑप्शन। गांधी जी के सत्याग्रह, देखिए यहाँ पे एलिमिनेट कर सकते थे, सत्य अहिंसा हमेशा गांधी जी का नाम जुड़ा हुआ है, आपको पता है, तो ये दोनों तो होंगे नहीं क्योंकि सत्य नहीं है पूछा यहाँ पे। और गांधी जी बोलते थे एक गाल में थप्पड़ मारो तो दूसरे में भी आगे कर दो, तो भैया रिटेलिएट भी नहीं करना है, तो इसका लॉजिकली ऑप्शन सी ही होना चाहिए, मतलब एलिमिनेट हो सकता था। चंपारण में किसने लीड किया? गांधी जी ने, आपको बताया था गांधी जी ने साउथ अफ्रीका से इंडिया के केक खाया था, चंपारण, अहमदाबाद, खेड़ा, ये सब याद रखिएगा। पूना पैक्ट वैसे अंबेडकर जी के और गांधी जी के बिहाफ पे हुआ था, लेकिन ये एक्चुअली गांधी जी ने साइन नहीं किया था। गांधी जी के बिहाफ पे बताइए किस लीडर ने साइन किया था, लेकिन ऑप्शन के हिसाब से ए ही होगा, ठीक है। ये वाला 2020-21 का 10.7 मिलियन टन है, मतलब आपको ये भी जो है न्यूज़ बेस्ड है ये, कभी कभी ये वाले क्वेश्चन भी आ जाते हैं, डेटा बहुत पूछते हैं UP PCS, UP triple S C, जितने भी यूपी के एग्जाम है, ठीक। इकोनॉमिक सर्वे कौन पब्लिश करता है, ये हमने बताया इकोनॉमिक सर्वे के पापा वीडियो में शुरुआत में ही बताया यार, ये क्वेश्चन तो नहीं गलत करे होगे। 58 का है सी, कौन उद्देश्य इसमें से कौन सा उद्देश्य सही है, ये आरआरबी वाला ठीक है, बाकी सब नहीं सही है, ठीक है, ए है इसका ऑप्शन। सर्व शिक्षा वाला 6 से 14, ग्रीन ऑपरेशन को नेफेड, डी। कौन सा अर्थव्यवस्था में, मतलब यहाँ पे पूछ रहा है लेबर अब्जॉर्बिंग सेक्टर, मतलब सबसे ज़्यादा जॉब कौन क्रिएट करता है, तो प्राइमरी ही हुआ इसमें, ठीक। हर आदमी को पब्लिक सेक्टर मिलती नहीं है, सर्विस सेक्टर में इतना लेबर इंटेंसिव है नहीं, प्राइवेट सेक्टर ओवरऑल ये जनरलाइज नहीं कर सकते हैं, तो प्राइमरी सेक्टर भी है जहाँ पे लेबर अब्जॉर्ब करते हैं, ठीक है। आ, मतलब थोड़ा सब्जेक्टिविटी है, मेरे हिसाब से डी होना चाहिए। ह्यूमन कैपिटल का मतलब है भैया तीनों में इन्वेस्ट करो, एडुकेशन, मेडिकल, ट्रेनिंग सब में, ठीक है, बी है इसका option. N F W P national food for work programme, D. फिर उसके बाद कॉन्स्टिट्यूशनल हेड कौन होता है, गवर्नर, ऑब्वियस सी बात है। ये टेंथ शेड्यूल है, बहुत बार पुराना क्वेश्चन है, बहुत बार पूछ चुके हैं ये। फेडरलिज्म वाला है इंडिया वाला, फेडरल विद स्ट्रॉन्ग सेंटर, ये कनाडा, बी है इसका आंसर।
ये नॉर्मल से फंडामेंटल राइट का एलिमिनेट किया जा सकता था हालांकि यहाँ पे अगर आपको ये पता हो, जैसे आप इसमें देख सकते हैं कि भैया ये वाला जो प्रोहिबिशन ऑफ डिस्क्रिमिनेशन है, ये इस पर तो मूवी वूवी भी आई थी, तो ए का तो टू ही होगा। अब ए का टू हो गया तो मतलब या तो बी होगा या, या सी होगा। फिर अगर आप एबोल्यूशन ऑफ जो है अनटचेबिलिटी भी याद हो आपको, तो भैया डी का तो फोर ही है, तो बस खत्म हो गया ये आंसर, एलिमिनेशन वाला है ये, बी है इसका आंसर। ठीक, संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कब हुआ? नौ दिसंबर, ये हमारी कंपाइलेशन लिस्टिंग से है ये। फिर ये भैया ये प्रियम्बल का पूछा है कि भैया एम मेनली क्या है, अगर आप देखेंगे ध्यान से तो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर जो है इसका वो डी है। एग्जाम में कई बार पूछते हैं कि मोस्ट, मतलब ऑप्शन ऐसे देते हैं कि मोस्ट अप्रोप्रिएट उसमें बताना होता है। ठीक, इसके बाद मेन प्रिंसिपल, भैया पार्लियामेंट्री की डेफिनेशन अगर आप पढ़ लो तो ये डेफिनेशन में ही है, तो इसका आंसर ए है, responsibility of executive to legislature, A है इसका आंसर। ठीक, बेस्ट फॉर्म ऑफ फेडरलिज्म आपने देखा होगा मोदी जी हमेशा बोलते हैं कोऑपरेटिव फेडरलिज्म, यही है इसका आंसर ए। फिर इसके बाद है कि ये वाला अगर आप देखें कि कौन डिसाइड करता है डिस्क्वालिफिकेशन ऑफ मेंबर ऑफ ये पार्लियामेंट के लिए, तो ये यहाँ पे थोड़ी सब्जेक्टिविटी इन्वॉल्व है, लेकिन इसका आंसर यहाँ पे सी ही होगा। ठीक है, डिफेक्शन इफेक्शन वाला केस होता तो बात अलग होती, लेकिन सेवेंटी थ्री का सी होगा। लखीमपुर खीरी में ही है दुधवा, ये है इसका ऑप्शन। ठीक है, इसके बाद आम की लंगड़ा, ये वाला हमने कल ही क्वेश्चन कराया था पेड क्विज में, ये शाम के टाइम, और इसका आंसर है डी। ये पूछ रहे हैं ये इनकरेक्ट वाला, ये हमने यूपी जी के में दिया हुआ है सारा, इसका आंसर है सी। ठीक है, एटॉमिक इलेक्ट्रिक प्लांट लखनऊ में नहीं है। देखिए ये वाला अगर आप देखें सेंसस वाला क्वेश्चन आया यहाँ पे, यहाँ पूछ रहे हैं कि district of state with highest lowest population. भैया एक भी चीज़ याद रहती है, अगर आपने पापा वीडियो भी हमारा देखा तो छोटा सा पापा वीडियो मिसलेनियस वाला, या फिर आपका सेंसस यूपी वाला भी दस पंद्रह मिनट का बनाया है, इलाहाबाद तो याद रहना ही चाहिए था, बस ये याद है तो बस खत्म, एलिमिनेशन है ये, डी है इसका आंसर। ये वाला जो रंगीला घराना वाला है ये आगरा है, आगरा से है ये फयाज खान। ठीक है, मतलब रंगीला जो घराना है ये आगरा में स्थित है, सेवेंटी एट का सी। फिर ये वाला मोरल वैल्यूज़ होगा ये इसमें, ठीक, तो सेवेंटी नाइन का यहाँ पे ए हो गया। एट्टी वाला ये वुमेन एम्पावरमेंट होगा, ये महिलाओं को शिक्षित करना, एडुकेटिंग वुमेन। ठीक है, ये हमने इसके नोट दिए हुए थे पेड ग्रुप में, एट्टी का ये। <coughs> नेता को हमेशा नेता ज़्यादा ना बनो, लेकिन बनो तो भैया अपना ऑब्जेक्टिव क्लियर रखो, ये ए है इसका। वैसे तो ये सब्जेक्टिव क्वेश्चन है और भी इसमें लोग कह सकते हैं, हमारे हिसाब से ये ए ही होना चाहिए। एट्टी टू, एट्टी टू है जो है टॉक्सोफोन इंसेक्टिसाइड, ये सी होना चाहिए। फिर एट्टी थ्री में ये बर्ड गुआनो का होगा सबसे ज़्यादा, ये फॉस्फोरस, फॉस्फोरस कंटेंट वाला। फिर उसके बाद आलू को बोला जाता है पुअर मैन्स फ्रेंड। बताइए लोगों ने जो है गरीबों के लिए ये भी क्लासीफाई कर रखा है कि ये इनका वो फ्रेंड है। ये वैसे तो चलिए ठीक है, निक है, लेकिन वैसे अगर आप देखिए तो समाज में कितना ज़्यादा क्लासिफिकेशन है, समाज में हर तरफ पतन ही पतन है। ये क्वेश्चन हमारे हिसाब से लग रहा है कि ये गलत है, एक बार थोड़ा इसमें सब्जेक्टिविटी इन्वॉल्व है। एट्टी फाइव का बाकी आयोग पर डिपेंड करेगा। ये कौन सी है ये, which following is cross pollinated, ये सोरगम है, ठीक है। बॉडियोक्स मिक्सचर ये प्रोफेसर मिलर डेट। फिर उसके बाद ये पोटैटो लीफ रोल वायरस, ये एफिड्स होगा, ठीक है। मशरूम, आपने अगर कभी मशरूम खरीदा भी हो तो आपने देखा होगा वाइट बटन ही आता है, वाइट ऊपर से होता है, तो डी है इसका ऑप्शन।
ज़्यादातर मतलब मशरूम यहाँ पे इंडिया में वैसे ही आता है, ठीक है, वैसे ये पंद्रह सोलह टाइप का होता है शायद मशरूम। ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है, इंडिया ये किस इंडियन स्टेट में एशिया का longest high speed test track, ये आपका मध्य प्रदेश में। फिर ये इनब्रीडिंग डिप्रेशन कहाँ पे होता है, ऑब्जर्व किया जाता है सेल्फ पॉलिनेटेड क्रॉप्स में। पेपल वाला जो है, पेपल ने यूएस के अलावा यूके में चालू किया है, 92 का ए। फिर ये जो डीएनए बेस्ड है आपकी कोविड वैक्सीन, वो है जाइकोव डी, ठीक है, डी है इसका आंसर। बिजनेस ब्लास्टर्स प्रोग्राम ये दिल्ली में ने लॉन्च किया है ये, ठीक। इसके बाद ये किस राजमार्ग पर I F aircraft के लिए भारत की सर्वप्रथम आपातकालीन लैंडिंग सुविधा हुई राजस्थान में। सुजलाम ये किस मिनिस्ट्री के अंडर में? जल शक्ति। विश्व रोगी सुरक्षा दिवस ये सत्रह सितंबर, ये सब हमने कराए हुए हैं करंट अफेयर में लगातार। करंट अफेयर हो और यूपी के एग्जाम में स्टडी फॉर civil services में आया, ऐसा बहुत ही रेयर चांस है। सारे के सारे current affair study for civil services से आए हैं। बस करंट अफेयर के लिए आप एक ही सोर्स बनिए, स्टडी फॉर civil services, उसको फॉलो करिए बस। थर्टीन ब्रिक्स समिट मोदी जी ने यहाँ पे करी थी, वर्चुअली लीड किया था। फिर आपका ये है पहले प्रोफेशनल गोल्फर, ये है आपके जीव मिल्खा सिंह। पैरालंपिक्स ये तो बहुत न्यूज़ में आई थी, अवनी लेखारा। इसी के साथ खत्म हुआ। बताइए कितने आपके सही हो रहे हैं सौ में से, और सही सही बताइएगा स्टडी फॉर civil services से आपको कैसे जो है फायदा हो रहा है। आपने देखा होगा हमने यहाँ पे telegram में कई सारे प्रूफ भी दिए हैं इसमें कि भैया डायरेक्टली जो हम कंटेंट देते हैं उससे क्वेश्चन आते हैं, उससे ये इरिटेट फ्रस्ट्रेट होने की जरूरत नहीं हो, इसलिए भी देते हैं। उसमें एक चीज़ अगर आपसे पूछी जाती है तो चार पांच चीज़ें और भी टेबल दी होती है कि आप आगे के लिए भी सीखो, ठीक है। ये अगर कोई क्वेश्चन पूछा गया उससे रिलेटेड चीज़ें देते हैं। कमेंट करके बताइए कितने आपके सही हो रहे हैं। जल्दी से पेपर टू की की भी अभी थोड़ी देर में देने वाले हैं, जब पेपर वन पेपर टू दोनों की की दे देंगे उसके बाद cut off बताएंगे। अभी आप इसमें बताइए कितने आपके सही हो रहे हैं और कितने आपने अटेम्प्ट किए थे।